Hello students, welcome to my YouTube channel Vedanshi technical classes. आज के इस वीडियो में दोस्तों ITI Employability स्किल के जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है ITI के सीबीटी एग्जाम जो है वर्तमान समय में चल रहे हैं। ITI के सीबीटी एग्जाम वर्तमान समय में चल रहे हैं, तो उन सीबीटी एग्जाम्स के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ। आप लोग जो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। दोस्तों आज के फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन है केजन का अर्थ है, ठीक है, ये स्पेलिंग होती है केजन की, ठीक है। केजन का अर्थ है तो केजन का अर्थ होता है दोस्तों निरंतर सुधार, निरंतर सुधार, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में समूह चर्चा में दिए गए व्यंजक का सही संदर्भ चुने। क्षमा करें मैं, क्षमा करें मैं, इसके संदर्भ में हम क्षमा कब मानते मांगते हैं? जब कोई बाधा डालता है। जब कोई बाधा डाले तो उस समय क्या कहेंगे? क्षमा, क्षमा मांगे। जैसे सहमति है तो वहां क्षमा थोड़ी मांगेंगे। सारांश के लिए क्षमा नहीं होगा, एक बिंदु पर जोर देना उसके लिए भी क्षमा नहीं होगा। तो ऑप्शन ए जो है, जब बाधा कोई डाल रहा है तो वहां पे जो है क्षमा शब्द का इस्तेमाल करते हैं, तो इतने इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड है संचार जिसमें शब्दों के उपयोग के बिना सूचनाओं का आदान प्रदान शामिल है कहलाता है। सु, बिना सूचनाओं का आदान प्रदान, सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं होता। संचार जिसमें शब्दों के उपयोग के बिना, मतलब शब्दों का उपयोग किए बिना, शब्दों का उपयोग किए बिना, शब्द का उपयोग नहीं करेंगे तो फिर हम लिखकर उसे बोल भेजेंगे, तो इसे हम बोलेंगे लिखित संचार, रिटर्न कम्युनिकेशन। रिटर्न जिसमें शब्दों का यूज नहीं होता वो कहलाता है लिखित, मतलब उसमें लेटर्स का यूज करते हैं हम, लेटर्स का, वर्ड्स का, राइट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी विशेष कार्य के प्रति समर्पण कहलाता है। किसी विशेष कार्य के प्रति समर्पण जो है कमिटमेंट कहलाता है। कमिटमेंट प्रतिबद्धता, कमिटमेंट प्रतिबद्धता, राइट। तो ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number six है दोस्तों, एस एम एस का विस्तार है। एस एम एस का विस्तार तो आप सभी को पता होगा, एस एम एस का विस्तार जो है वो होता है short messaging service, short message service, short message service, short message service. तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे, for smart goal, S stand for, smart लक्ष्य के लिए एस का अर्थ, एस का अर्थ यहाँ पे जो है स्पेसिफिक होता है। स्मार्ट में एस का मतलब स्पेसिफिक होता है, स्पेसिफिक, राइट। तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाव भाव नाखून काटना दिखाता है। नाखून काटना क्या दिखाता है दोस्तों? असुरक्षा, इनसिक्योरिटी। इनसिक्योरिटी जो है नाखून काटना, आ, कोई यदि नाखून काट रहा है मतलब वो असुरक्षित अपने आप को अनकंफर्टेबल फील कर रहा है, तो वहां पे ऑप्शन बी आएगा यहाँ पे आंसर।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है दोस्तों, हाव भाव तेज और सीधा चलना दिखाता है। हाव भाव तेज और सीधा चलना, तेज और सीधा चलना क्या कहलाता है? तेज और सीधा चल रहा है मतलब आत्मविश्वास से भरा हुआ वो इंसान है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। हाव भाव ब्रिस्क इरेक्ट वॉक दिखाता है। ब्रिस्क इरेक्ट वॉक जो है वो हमें क्या दिखाएगा दोस्तों? आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस, उसे भी हम बोलेंगे आत्मविश्वास। ब्रिस्क इरेक्ट वॉक जो है एक तरीके से मतलब बिल्कुल आ, कठोर तरीके से चलना, दृढ़ संकल्पित होकर चलना क्या कहलाएगा? कॉन्फिडेंस को ही दिखाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो लक्ष्यों को वर्गीकृत किया गया है। लक्ष्यों को वर्गीकृत किया गया है अकाल्पनिक, दीर्घकालीन, दो तरीके के लक्ष्य हो सकते हैं, अल्पकालिक और दीर्घकालिक। एक होता है शॉर्ट टर्म लक्ष्य और एक होता है लॉन्ग टर्म लक्ष्य। जैसे कोई छोटा सा लक्ष्य है, मान लो एक महीने में हासिल करना है, ठीक है, वो छोटा लक्ष्य हो गया। कोई ऐसा लक्ष्य है जिसको पांच सालों में हासिल करना है तो वो क्या हो गया? लॉन्ग टर्म लक्ष्य हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्यों को वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से जो है वही इसका आंसर आ जाएगा दीर्घकालिक और अल्पकालिक लक्ष्य, ठीक है। सेम क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आंतरिक प्रेरणा है। आंतरिक प्रेरणा क्या है दोस्तों? आंतरिक प्रेरणा जो है दीर्घकालिक है, मतलब लंबे समय तक चलती है। जो इंटरनली मोटिवेटेड रहेगा वो लंबे समय तक कार्य करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवल आनंद प्राप्त करने के लिए गाने सुनना किसके अंतर्गत आता है? केवल मनोरंजन के लिए गाने सुनना, तो दोस्तों मनोरंजन के लिए जो गाने सुनता है उसे हम जो है सराहनीय सुनना कहते हैं, ठीक है। अप्रेसिटिव लिसनिंग कहेंगे उसे, इंग्लिश में हम कहेंगे appreciative listening, right. Next question है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रेरणा श्रेणियों में है। प्रेरणा श्रेणियों में है, प्रेरणा श्रेणियों में जो है एक होता है इंट्रिंसिक और एक होता है एक्सट्रिंसिक, ठीक है। एक आंतरिक प्रेरणा होती है, एक बाह्य प्रेरणा होती है। आंतरिक प्रेरणा मतलब सेल्फ मोटिवेशन और बाह्य प्रेरणा मतलब एक्सटर्नल मोटिवेशन, जिसको हम जैसे बाहर से कोई किसी को प्रेरित कर रहा है, जैसे मान लो अध्यापक जो है स्टूडेंट्स को प्रेरित कर रहा है वो बाह्य प्रेरणा है, और खुद की अंतरात्मा से कोई प्रेरणा कोई विचार आ रहा है तो उसे कहेंगे आंतरिक प्रेरणा, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शोर, गर्मी या ठंडक, शोर, गर्मी या ठंडक शारीरिक परेशानी के अंतर्गत आता है। ये कौन सी शारीरिक परेशानी के अंतर्गत आता है दोस्तों? ये पर्यावरण बाधा है। क्या है? पर्यावरण बाधा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option D. Next question number eighteen है दोस्तों, आवाज की पिच का उठना या गिरना कहलाता है। आवाज की पिचना पिच, आवाज की पिच मतलब वो जो ध्वनि की तीव्रता होती है ना, उसका उठना या गिरना क्या कहलाता है? स्वर कहलाता है। इसे हम कहते हैं स्वर, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव प्रयासों में सही और गलत के अध्ययन को कहा जाता है। मानव के जो प्रयास होते हैं, मानव के जो प्रयास होते हैं उनमें सही और गलत को क्या कहते हैं? तो सही और गलत को जो है आचार विचार कहते हैं, ठीक है। मानव के जो प्रयास होते हैं उसमें सही और गलत को हम आचार विचार कहते हैं, एथिसिस, एथिसिस, ठीक है। क्या सही है क्या गलत है उसको हम एथिसिस बोलते हैं, ठीक है। एथिसिस क्या बोलते हैं? एथिसिस, आचार विचार, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बीस है दोस्तों, भूमिका निभाने में क्या कमी है? भूमिका निभाने में क्या कमी है? तो भूमिका निभाने में क्या कमी होती है दोस्तों? वास्तविक स्थिति प्रदान नहीं करता। वास्तविक स्थिति यदि नहीं प्रदान कर रहा है मतलब वो भूमिका न, सही से नहीं निभा रहा, ठीक है। वास्तविक रियल पोजीशन जो है, रियल सिचुएशन नहीं बता रहा है, वो भूमिका निभाने में क्या कर रहा है, कमी कर रहा है। तो राइट राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समस्या समाधान प्रक्रिया में समाधान का चयन करने के बाद आगे क्या करना चाहिए? समाधान का चयन करने के बाद में आगे क्या करना चाहिए? समाधान लागू करना चाहिए। समाधान का चयन कर लिया, फिर उसको लागू भी तो करेंगे तभी तो समाधान होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर बाईस है दोस्तों, कौन सा कारक लोगों को प्रेरित करने में मदद करता है? प्रेरित करने में मदद करता है, मदद। ध्यान में कमी ये प्रेरित करने में मदद थोड़ी करेगा। आत्मविश्वास में कमी ये भी मदद नहीं करेगा। दिशा में कमी ये भी मदद नहीं करेगा। घबराहट में कमी, घबराहट की कमी है मतलब वो प्रेरित करता है। यार किसी बंदे को आपने देखा यार ये तो घबराता नहीं है, मतलब वो क्या करेगा, आपको प्रेरणा देगा, प्रेरित करेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पब्लिक स्पीकिंग का थ्री पी कौन सा है? थ्री पी कौन सा है? पब्लिक स्पीकिंग, जैसे पब्लिक कोई जैसे सेमिनार में कोई रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, तो वहां पे थ्री पी का क्या मतलब है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे प्रिपेयर, प्रैक्टिस, परफॉर्म। सबसे पहले अपने आप को तैयार करना, प्रैक्टिस मतलब उसके ऊपर प्रैक्टिस करना, फिर उसके बाद में परफॉर्म करना, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रिपेयर, प्रैक्टिस और परफॉर्म। प्रिपेयर, प्रैक्टिस और परफॉर्म। तो राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number twenty four है दोस्तों, साक्षात्कार शिष्टाचार के लिए क्या करें? क्या करें, कौन सा करें, क्या करें, कौन सा करें? तो उसके लिए जो है यह आ जाएगा क्लेम दृष्टिकोण। इसको हम बोलते हैं क्लेम दृष्टिकोण, ठीक है। क्या करें, कौन सा करें, इसको बोलते हैं क्लेम दृष्टिकोण, राइट। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साक्षात्कार शिष्टाचार में कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है शिष्टाचार में, कौन सा नहीं है? तो lie about your abilities to get job, झूठ बोलना, झूठ बोलना जो है ये सही नहीं है, ठीक है। प्रॉपर आई कांटेक्ट है तो सही है इंटरव्यू में, ड्रेस अप्रोप्रिएटली, ठीक है, ड्रेस अच्छी हो वो भी सही है, बी कॉन्फिडेंट ये भी सही है, लेकिन झूठ बोलना ये सही नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को लगभग पच्चीस क्वेश्चन करवाए हैं, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है Employability skills के लिए। और ये मैं बता दूं आपके जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। आप सभी ऐसे स्टूडेंट्स जिनको I T I exams देने हैं वो सभी जो इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लें, ठीक है दोस्तों। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।